जहां सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार ये सारे नजाने क्या क्या होता है, ये मामले बढ़ जाते हैं, ऐसे में मेरी आप सभी देश्वासियों से प्रार्फना है कि ऐसे समय अपना ध्यान रखिए। साथियों, ये बात सही है कि अगर कोरोना से होने वाली मृत्युदर को देखें, तो दुनिया के अनेक देशों की तुन्ना में भारत संबली हुई स्थिति में है। समय पर किये गए लॉकडाउं और अन्य फैसलों ने भारत में लाखों लोगों का जीवन बचाया है। लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि जब से देश में अनलोक वन हुआ है, व्यक्तिगत और सामाजिक वहवार में लापरवाही जरा बढ़ती ही चली जा रही है। पहले हम मास को लेकर दो गज की दूरी को लेकर बीच सेकंड तक दिन में कई बार हाथ दोने को लेकर बहुत सतर्क थे। लेकिन आज जब हमें जादा सत्रक्ता की जरूरत है, तो लापरवाही बढ़ना बहुत ही चिंता का कारण है। साथियों लोकडाउन के दौरान पहुत गंभीता से नियमों का पालन किया गया था। अब सरकारों को, स्थानिय निकाय की संस्ताओं को, देश के नागिकों को, फिर से उसी तरह की सतरक्ता दिखाने की जरूरत है। विशेशकर, कंटेंडमेंट जोन्स उस पर तो हमें बहुत ध्यान देना होगा। जो भी लोग नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं, हमें उन्हें टोकना होगा, रोकना होगा और समझाना भी होगा। अभी आपने खबरों में देखा होगा, एक देश के प्रधान मंत्री पर तेरा हजार रुपिय का जुर्माना इसलिए लग गया, क्योंकि वो सार्वजनिक स्थल पर मास्क पहने बिना गए थे। भारत में भी स्थानिय प्रशासन को इसी चुस्ती से काम करना चाहिए। ये 130 करोड देश स्वास्चों के जीवन की रक्षा करने का अभियान है। भारत में गाउं का प्रधान हो या देश का प्रधान मत्री कोई भी नियमों से उपर नहीं है। साथियों लॉकडाउन के दौरान देश की सर्वोच्च प्रात्फिक्ता रही। ऐसी स्थिती ना आये कि किसी गरीब के घर में चूला न जले। केंद्र सरकार हो, राज्य सरकारे हो, सिविल सोसाइटी के लोग हो, सभी ने पूरा प्रयास किया कि इतने बड़े देश में हमारा कोई गरीब भाई भेन भूखा न सोए। देश हो या व्यक्ति, समय पर फैसले लेने से, संबेदन सिल्ता से फैसले लेने से, किसी भी संकट का मुकाबला करने की शक्ती अनेक गुना बढ़ जाती है। इसलिए लॉकडाउन होते ही सरकार प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना लेकर आई। इस योजना के तहट गरीबों के लिए पौने दो लाग करोड रुपिय का पैकेज दिया गया। साथियों, बीते तीन महिनों में 20 करोड गरीब परिवारों के जंदन खातों में सीधे 31,000 करोड रुपिया जमा करवाए गये हैं। इस दोरान 9 करोड से अधिक किसानों के बैंक खातों में 18,000 करोड रुपिय जमा हुए हैं। इसके साथ ही गावों में स्रमीकों को रोजगार देने के लिए प्रधान मंत्री गरीब कल्या रोजगार अभ्यान तेज गती से आरम कर दिया गया है। इस पर सरकार पच्चास हजार करोड रुपिय खर्च कर रही है। लेकिन साथियों एक और बड़ी बात है जिसने दुनिया को भी हरान किया है, आश्चरे में डुबो दिया है। वो ये कि कोरोना से लड़ते हुए भारत में असी करोड से जादा लोगों को तीन महने का राशन याने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या चावल मुप्त दिया गया। इसके अतिरिक प्रती परिवार हर महिने एक किलो दाल भी मुप्त दी गई। यानि एक तरस से देखे तो अमेरिका की कूल जनसंख्या से डाई गुना अधिक लोगों को। ब्रिटेन की जनसंख्या से बारा गुना अधिक लोगों को और यूरोपियन यूनियन की आबादी से लगभग दो गुने से जादा लोगों को हमारी सरकार ने मुप्त अनाज दिया है। साथियों, आज मैं इसी से जुड़ी एक महत्वपूर्ण गोश्णा करने जा रहा हूँ। साथियों, हमारे यहां बर्शा रूत्व के दोरान और उसके बात मुख्य तोर पर क्रिशिक शेत्र में, एग्रिकल्चर सेक्टर में ही ज्यादा काम होता है। अन्य दूसरे सेक्टरों में थोड़ी सुस्ती रहती है। जुलाई से धीरे धीरे त्योहारों का भी माहोल बनने लगता है। अब आप देखिए अभी पांच जुलाई को गुरुपर निमा है। फिर शावन शुरू हो रहा है। फिर पंदरा अगस्त आएगी, रक्षा बंदन आएगा, कृष्णा जनमास्त में आएगी, घनेश चतुर्थी आएगी, ओनम होगा। और आगे जाएं तो काटी बिवु हैं, नवरात्री हैं, दुर्गा पूजा है, दशारा है, दिपावली हैं, छठी महिया की पूजा है। तो हारों का ये समय जरूरते भी बढ़ाता है, खर्च भी बढ़ाता है। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए, ये फैसला लिया गया है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना का विस्तार अब दिवाली और छठ पूजा तक यानि नवंबर महिने के आखिर तक कर दिया जाएगा। यानि असी करोड लोगों को मुप्त अनाज देने वाली ये योजना अब जुलाई, अगस, सितंबर, अक्तूबर, नवंबर में भी लागू रहेगी। सरकार द्वारा इन पांच महिनों के लिए असी करोड से जादा गरीब भाई बहनों को, हर महिने, परिवार के हर सदस्य को, पांच किलो गेहूं या पांच किलो चावल मुप्त महिया कराया जाएगा। और साथ ही प्रतेक परिवार को हर महिने एक किलो चनाभी मुप्त दिया जाएगा। साथियों, प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना के इस विस्तार में नब्बे हजार करोड रुपिय से जादा खर्च होंगे। और अगर इसमें पिछले तीन महने का खर्च भी जोड़ दें, तो ये करीब करीब डेड़ लाग करोड रुपिया हो जाता है। अब पूरे भारत के लिए हमने एक सपना देखा है। कई राज्यों ने तो बहुत अच्छा काम भी किया है। बाकी राज्यों पर भी हम आगरे कर रहे हैं कि इसको काम को आगे बढ़ा है। और काम क्या है। अब पूरे भारत के लिए एक राशनकार की ववस्ता भी हो रही है। एक राश्ट एक राशनकार वन नेशन वन राशनकार इसका सबसे बड़ा लाप उन गरीब साथियों को मिलेगा जो रोजगार या दूसरी आवश्यक्ताओं के लिए अपना गाउं छोड़कर के कहीं और जाते हैं। साथियों आज गरीब को जरूरत मंद को सरकार अगर मुप्त अनाज दे पा रही हैं। तो इसका स्वे प्रमुकृप से दो वर्गों को जाता है। पहला हमारे देश के महंतिक किसान हमारे अन्नदेता और दूसरा हमारे देश के इमानदार टैक्सपेयर आपका परिश्रम आपका समर्पन ही जिसकी वज़े से देश ये मदद कर पा रहा है। आपने देश का अन्न भंडार भरा है। इसलिए आज गरीब का स्रमिक का चुला जल रहा है। आपने इमानदारी से टैक्स भरा है। अपना दाईत्व निभाया है। इसलिए आज देश का गरीब इतने बड़े संकट से मुकावला कर पा रहा है। मैं आज हर गरीब के साथ ही देश के हर किसान, हर टैक्सपेयर का रुदे से बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं, उन्हें नमन करता हूं। साथियों, आने वाले समय में हम अपने प्रयासों को और तेश करेंगे। हम गरीब, पीडीत, शोसीत, बंचीत हर किसी को ससक्त करने के लिए निरंतर काम करेंगे। हम सारी एहतियाद बरते हुए, एकोनोमिक एक्टिविटीज को और आगे बढ़ाएंगे। हम आत मंदिर भर भारत के लिए दिन रात एक करेंगे। हम सब लोकल के लिए वोकल होंगे। इसी संकल्प के साथ हम एक सो तीस करोड देशवासियों को मिल जुल करके, संकल्प के साथ काम भी करना है, आगे भी बढ़ना है। फिर से एक बार मैं आप सब से प्रांथना करता हूँ, आपके लिए भी प्रांथना करता हूँ, आप से आंगरह भी करता हूँ, आप सबी स्वस्त रहिए, दोग गज की दूरी का पालन करते रहिए, गमचा, फेस कवर, मास ये हमेशा उप्योग कीजिए, कोई लाप परवाही मत बरती है, इसी आगरह, इसी कामना के साथ, मैं आप सभी को बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ, धन्यवाद। झालता हूँ, ये हमें चझाना हूँ, इसी आप साथिता हूँ, Kathy C. झाल झाल